आतंकवादियों की तरफ से कश्मीरी हिंदुओं को धमकाने के लिए Hit List कोई नई बात नहीं है। ये सिलसिला 90 के दशक में शुरू हुआ और आज भी ये जारी है। हाल ही में the resistance front, जो कि लश्कर तैयबा का ऑफशूट माना जाता है, उनकी तरफ से एक Hit List आती है Kashmiri Hindu Employees के लिए और उसके साथ साथ जो गैर कश्मीरी वहां पे कश्मीर में कामकाज कर रहे हैं उनके लिए Hit List आती है। लेकिन इस Hit List की खास बात यह थी कि इसमें सरकारी दस्तावेज लगे हुए हैं जिसमें Kashmiri Hindu Employees के नाम हैं जो प्राइम मिनिस्टर पैकेज के तहत काम कर रहे हैं। इसकी वजह से आप देखिए एक भय का माहौल क्रिएट हो गया और इसको लेके इस समय Kashmiri Hindu Employees इस समय यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रहे हैं। पिछले 209 दिनों से यहाँ पे प्रोटेस्ट चल रहा है, लेकिन आज इनकी जो परेशानी है लगातार बढ़ती जा रही है। हर एक के पास एक ही सवाल है कि सरकारी दस्तावेज आतंकवादियों के हाथ लगे कैसे। इसका यह मतलब है कि जो सरकारी तंत्र में कुछ आतंकवादियों के समर्थक हैं जो उन्हें दस्तावेज प्रोवाइड कर रहे हैं और उनको लग रहा है कि Hit List आतंकवादी नहीं बल्कि ये Hit List सरकारी तंत्र में कहीं बनाई जा रही है। इनसे बातचीत करते हैं, क्या कहना चाहती है जो ये 209 दिनों से प्रोटेस्ट चल रहा है और जो ये Hit List आई है इसको लेके क्या कहना चाहते
देखिए, ये बड़ा ही सेंसिटिव विषय है। ये जो एम्प्लॉयज़ के जो क्रेडेंशियल्स हैं, उनकी पोस्टिंग, उनके नाम, उनके पता, ये जो है डायरेक्टर स्कूल ऑफ एजुकेशन का जो है उनका ट्रांसफ़र ऑर्डर है। तो इस पर जो है एलजी साहब को तो संज्ञान लेना चाहिए, हाई लेवल इंक्वायरी कमेटी बैठनी चाहिए। और ये जो एम्प्लॉय इसमें मुलव्वस है, इतनी सेंसिटिव डिटेल जो है कश्मीरी पंडित्स की जो है लीक हुई है और terrorist organisations they are giving us into the hands of terrorist, तो इसको तो बर्खास्त करना चाहिए जो एम्प्लॉय इसमें मुलव्वस है।
हैं? देखिए, इनकी जो परेशानी है वो जायज़ है। जायज़ इसलिए भी है कि हमने देखा है कि 24 के करीब पिछले साल से अभी तक कश्मीरी हिंदू और गैर कश्मीरियों को मारा जा चुका है। उनका सिर्फ एक ही कसूर था, क्योंकि वो हिंदू थे, हिंदुस्तानी थे, हिंदुस्तान के लिए वहाँ खड़े थे, तिरंगे के लिए वहाँ खड़े थे, तो इस वजह से उनको टारगेट किया जा रहा है। अब इनका सवाल ये पैदा हो कि इस बात के होते हुए आप कैसे सरकारी दस्तावेज जिसमें उनकी पूरी डिटेल है आतंकवादियों को मुहैया कराते हैं, और अगर वो उनको मिल जाती है तो अब कोई ना कोई कार्रवाई की जानी चाहिए। जहां तक सरकार का सवाल है, वो कहते हैं कि सीआईडी और साइबर सेल की विंग इसको इन्वेस्टिगेट कर रही है। क्या ये काफी है साइबर सेल और सीआईडी की विंग जो इसको इन्वेस्टिगेट कर रही है?
It's a matter of investigation because it's a highly sensitive matter. इसमें इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और ये सरकार को ये पता करना चाहिए कि इस तरह की इंफॉर्मेशन कौन लीक करता है। देखो ना कि बार बार इस तरह के इंफॉर्मेशन लीक हो रहे हैं और जिस तरह थर्ड लेटर्स या वार्निंग नोटिस जो लगातार सोशल मीडिया पर है, उसमें पीएम पैकेज स्कीम की बात की गई है और उसमें एम्प्लॉयज़ की लिस्ट को टैग किया गया। तो मैटर ऑफ इन्वेस्टिगेशन है, सरकार को इसका संज्ञान लेना चाहिए और जो भी ऑफिसर या ऑफिसर लेवल पर कोई भी पर्सन जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय इसमें मुलविस पाएगा उसके खिलाफ जो है एक्शन जो है इनिशिएट करना चाहिए इमीडिएटली। और जब तक एक्शन आप इनिशिएट नहीं करोगे तब तक जो एंटी सोशल नेशनल एलिमेंट्स हैं उनको हवा मिलती रहेगी।
इनका कहना है कि कोई कहीं ना कहीं वो इकोसिस्टम एग्जिस्ट कर रहा है, उस इकोसिस्टम को पूरी तरह से डिसमेंटल करने की कोशिश है। अनुच्छेद 370 तो हट गया है, लेकिन वो इकोसिस्टम अभी भी बरकरार है। लगता है कि सरकारी तंत्र में कुछ ऐसे मुलाजिम हैं जो उनके समर्थक हैं और वो उनको ये जो सरकारी दस्तावेज हैं मुहैया करवा रहे हैं, जिसकी वजह से आप देखिए डर का माहौल है। लगातार इनको निशाना बनाया जा रहा है, कभी दफ्तर में घुसकर निशाना बनाया जा रहा है, कभी रास्ते में निशाना बनाया जा रहा है। तो ये परेशानी का आलम जो है 90 के दशक में शुरू हुआ था। तब भी एक नारा लगा था, उसे कहा था निज़ाम मुस्तफ़ा। निज़ाम मुस्तफ़ा का मतलब है कि एक ही तबके के, एक ही मज़हब के लोग यहाँ रहेंगे नहीं, यानी कि कश्मीरी हिंदुओं के लिए कोई जगह नहीं है, जिसकी वजह से 5 लाख के करीब कश्मीरी हिंदुओं को वहाँ से पलायन करना पड़ा था कट्टरपंथियों की वजह से। लेकिन आज भी कुछ लोग ऐसे हैं जो कि उन आतंकवादियों को क्लीन चिट देना चाहते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ बोलना नहीं चाहते हैं। जैसे कि हमने देखा कि इसराइल के फिल्म मेकर जिन्होंने एक स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा कि कश्मीर फाइल जो फिल्म थी वो एक वल्गर फिल्म थी, एक प्रोपेगेंडा थी। क्या ये प्रोपेगेंडा है? इनकी आंखों की तरफ देखिए, 209 दिन से प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और अगर आप इनके बैनर्स देखिए, प्लेकार्ड्स देखिए, आप देखिए इनको क्यों पनिश किया जा रहा है, क्योंकि ये पैट्रियोटिक है, ये नेशनलिस्ट हैं, ये हिंदू हैं, ये हिंदुस्तानी हैं, हिंदुस्तान के लिए खड़े रहते हैं। क्या ये कोई कसूर है? आपको लगता है कभी कभी कि हिंदू और हिंदुस्तानी होना क्या गुनाह हो गया है?
देखिए, जिस तरह से कश्मीर घाटी में हम वक्त काट रहे थे, तो आपकी बात बिल्कुल सही है। कभी कभी ऐसा लगता है कि जो हमारे पिछले 5000 सालों की जो गौरवशाली इतिहास था, उसमें आज हमें कश्मीर में उसे कैरी फॉरवर्ड करने में एक हिचकिचाहट और एक डर, और ये डर देखिए, हर कोई इंसान, किसी को हम कहेंगे कि वो डरपोक है, खाली ये डरपोक और बहादुरी की बात नहीं होती है, ये बात होती है कि आपकी लाइबिलिटीज़ कितनी है पीछे। एक पारिवारिक इंसान जिसकी लाइबिलिटीज़ है वो बहादुर होने के बाद भी वो कमज़ोर पड़ जाता है, क्योंकि उसे पीछे उसके परिवार को चलाना है। हमने, हमारे समाज ने अभी तक जो 20 से ज़्यादा सदस्यों को खोया है, जिसमें बहन सुपिंदर कौर को खोया है, बहन रजनी बाला को खोया है। तो जब एक समाज अपनी लेडी को प्रोटेक्ट नहीं कर पाता है तो वो सबसे बड़ी शर्मसार बात होती है। हम चाहते हैं कि ये जो हमारी सरकार है ये इन किलिंग्स को रोके, लेकिन जब तक ये इन चीज़ों पे, रियल मुद्दों पे ये काम नहीं करेंगे, जब तक ये सेकेंडरी इश्यूज पे काम करेंगे, तब तक ये हल नहीं होगा। और हम यहाँ पर इस सब चीज़ों को देख रहे हैं। आप
देखिए, इनका कहना है कि सरकार को चाहिए कि इनको सुरक्षा प्रोवाइड की जाए, सरकार को इनके बारे में सोचना चाहिए। देखिए, इनके इश्यू को लेके सियासत नहीं होनी चाहिए, लेकिन प्रोटेस्ट तो कर ही रहे हैं। जब प्रोटेस्ट से बात नहीं बनती तो ये पोइट्री भी लिखते हैं। आपने कुछ लिखा हुआ है जो चाहते हैं कि आप सब सुने, क्योंकि ये चाहते हैं कि झिंझोड़ना चाहते हैं कि उनकी कॉन्शियस को, जो इनके दर्द को आज तक समझ नहीं पाए, जो इनके दर्द को, इनकी पीड़ा को प्रोपेगेंडा कहते हैं, वल्गर कहते हैं। मेरे ख्याल से अगर वल्गर किसी चीज़ को कहा जाना चाहिए, उन लोगों को कहना चाहिए जो इस जेनोसाइड को पूरी तरह से डिनाई करते हैं। अब देखिए किस खूबसूरत तरीके से इस जेनोसाइड को डिनाई करते रहे। एक तो आपने खामोशी बरती इतने साल, दूसरा आप लोगों ने आवाज़ नहीं उठाई, तीसरा आपने कोशिश की कि इनके दर्द को हम छुपा दें, कोई समझ ना पाए कि दर्द क्या चीज़ होती है। घर खोने का दर्द मेरे ख्याल से यही जानते हैं। एक बार फिर से इनकी तरफ से कोशिश हुई थी, एम्प्लॉयमेंट के ज़रिए वहाँ गए थे, कुछ देर सही रहा था, लेकिन फिर से आप देखिए वहाँ पे जो ताकतें हैं वो इनके खिलाफ काम कर रही हैं। क्या लिखा है आपने, ज़रा सुनाएंगे वो आप?
देखिए, बात ऐसी है कि हमारा समाज जो इस टाइम पे जख्मों पे मरहम की उम्मीद लगाए बैठा है, लेकिन इसी बीच जब हमें सामने से धोखा मिल रहा है तो आप ये मत समझिए कि हम इन्हें, इनकी तनख्वाहें बंद करके, इन्हें परेशान करके, इन्हें बीच रास्ते में छोड़ देंगे तो ये सब भूल जाएंगे। हम कुछ नहीं भूलेंगे। हम एक एक चीज़, एक एक वाक्य, एक एक घटना हम हिस्ट्री में लिखेंगे। और मैं उन लोगों को वार्न करना चाहता हूं कि जो हमें धोखा दे रहे हैं कि मैं लेके जाऊंगा आगे मेरा खुद का लिखा इतिहास, तेरा पन्ना थोड़ा सब्र से लिखूंगा, इतना याद रखना। खोखले वादे तो सबने किए थे पंडितों के इंसाफ के, तेरा धोखा पहले पन्ने पे लिखूंगा, इतना याद रखना। तो ये चीजें हैं, हम हिस्ट्री आगे लेके जाएंगे।
तेरा धोखा पहले पन्ने पे लिखूंगा, ये याद रखना। और कभी भी देखिए कुछ सियासतदान अपनी सियासत से बाज नहीं आ रहे। आप देखिए एक स्टेटमेंट फारूक अब्दुल्ला की तरफ से आई है, एक बार फिर से इनसाइडर और आउटसाइडर की एक डिबेट शुरू करके रख दी है। उन्होंने कहा कि लोग बाहर से आते हैं, आईएएस ऑफिसर आते हैं यहाँ पे, लेकिन उनसे कोई सवाल पूछे, जब कश्मीर से लोग बाहर के हिस्सों में जा सकते हैं तो बाहर का हिंदुस्तानी क्यों अपने हिंदुस्तान में नहीं आ सकता? कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा है, तो हर हिंदुस्तानी को हक है। और ये इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है, तो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का मतलब है कि जो भी कहीं काम कर रहा है, अगर आईएएस करता है तो वो यहाँ पे आ सकता है। आप देखिए कई बार बिहार के जो होते हैं अफसर होते हैं वो यूपी का काडर के होते हैं, यूपी काडर के महाराष्ट्र काडर में हो जाते हैं। तो रहने वाले कहीं के भी हों, लेकिन उनके काम है लोगों की खिदमत करना। लेकिन उस टाइम पे आप इनसाइडर और आउटसाइडर की डिबेट शुरू करते हैं जिस टाइम पे आपको मालूम है कि आतंकवादी संगठन कश्मीरी पंडित एम्प्लॉयज़ को लेकर और गैर कश्मीरी को लेकर एक थ्रेट लिस्ट निकालता है, एक Hit List निकालता है। क्या कहना चाहेंगे, कितना डर का माहौल है यहाँ पे इस वजह से?
सर, डर तो 90 के दशक से था, वो डर कभी गया ही नहीं हमारे यहाँ से। लेकिन थोड़ा बहुत बीच में हमने अपने आप को सामान्य कर दिया था कि चलो थोड़ा तो अब एक हिंदू गवर्नमेंट आई है, वो हमारे सपोर्ट में है, वो हमारा सपोर्ट करेंगे, हमें मतलब वो चीज़ें हमारे लिए सोचेंगे जो शायद से आज से पहले तक नहीं सोची गई थी। लेकिन स्टिल वही चीज़ें सेम हो रही है, जैसे तब किलिंग्स हो रही थी हम माइनॉरिटीज़ की, सेम आज वही चीज़ें हो रही है। तो मैं कहना चाहती हूँ गवर्नमेंट से कि और कितना मतलब आप अपनी आंखें बंद करेंगे और कितने भाई बहन हम खोएंगे और कितनी किलिंग्स आप देखना चाहते हो। आप कोई वे आउट अगर निकालना चाहते हो तो आप हमारे साथ डिस्कशन तो कर लीजिए। हम भी चाहते हैं कि एक डिस्कशन हो, आप अपना प्लान हमारे साथ डिस्कस करें, हम भी अपने जो हम सफ़र करते हैं वो बातें आपसे कहें, एक वे आउट निकालो दोनों पक्षों का सुन के, और फिर एक स्ट्रेटजी के तौर पे कुछ देर के लिए आप हमें यहाँ पे अटैच कर लीजिए ताकि आप वहाँ पे वो जो माहौल है सामान्य कर सके, एक प्रॉपर एनवायरनमेंट हमारे लिए क्रिएट करें।
आपके लिए नोटिस भी निकले हुए हैं सरकार की तरफ से, सैलरी मिल रही है?
जी हाँ, हमारे सैलरीज तो 6-7 महीने से बंद है हमारी। जो फैमिलीज़ है वो भी सफ़र कर रही है इस वजह से। एक एम्प्लॉय की सैलरी बंद करने का मतलब होता है एक पूरी फैमिली को आप सफ़र करवा रहे हो, क्योंकि फैमिलीज़ की जो भी है डे टू डे नीड्स जो हमारी वजह से कंप्लीट हो रही थी वो रुक गई है। फिर जिनकी फैमिलीज़ में पेशेंट्स है, कुछ कैंसर पेशेंट्स है, कुछ या स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं, उनकी मतलब डेली नीड्स को, उनके फीसेस को, उनके एक्सपेंसेस को हम कंप्लीट नहीं कर पा रहे। ये तो सफ़र ही करना हुआ। तो मैं कहना चाहती हूँ।
देखिए, खुशी से ये लोग यहाँ नहीं बैठे हैं। आप देखिए, सुबह ठंड में आके यहाँ बैठ जाते हैं। 209 दिन हुए हैं। आप देखिए, 209 दिन से ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कोई खुशी से यहाँ नहीं बैठा, हर कोई चाहता है कि वो भी अपना कामकाज करे, लेकिन जब उनकी जान की बात आए और राइट टू लाइफ, तो मेरे ख्याल से सरकार का भी दायित्व बनता है कि सिटीजन का पूरा ध्यान रखना। लेकिन आप दूसरी तरफ देखिए किस किस्म की ताकतें काम कर रही हैं। आप देखिए, आतंकवादी संगठन पहले भी नहीं चाहते थे कि Kashmiri Hindu वहां रहें और अब भी नहीं चाहते। हर बार कोई नया बहाना ढूंढ लेते हैं। इस बार उनका बहाना है कि ये नौकरियां हमारी खा रहे हैं, इस बार उनका बहाना है कि ये ज़मीन पे आके कब्जा कर रहे हैं। अरे बाबा, रहने वाले बाशिंदे वहाँ के हैं, तो किस ज़मीन की बात आप करते हो? ये वहीं के रहने वाले हैं। Kashmiri Hindu से ही कश्मीर था, लेकिन अब आप अलग इतिहास लिखना चाहते हैं। आतंकवादी जो पाकिस्तान की तरफ से आते हैं, ये भाड़े के आतंकवादी, लेकिन अभी भी कुछ लोग समझ नहीं पा रहे। और अब देखिए, फारूक अब्दुल्ला जब स्टेटमेंट देते हैं तो कैसा लगता है जब ऐसी स्टेटमेंट देते हैं इनसाइडर आउटसाइडर वाली?
देखो, फारूक अब्दुल्ला तो पॉलिटिशियन है, उन्होंने तो ऐसे इनसाइडर आउटसाइडर कह के डिवीजन क्रिएट करना ही अपनी सियासत रोटी पकाने के लिए। लेकिन हमारा जो मतलब, हमारा इस समय गवर्नमेंट से मतलब है, अगर इस समय की एडमिनिस्ट्रेशन जिन्होंने हमसे बड़े बड़े वादे किए अपने टाइम पर कि हम पंडितों के लिए ऐसा करेंगे वैसा करेंगे, पुनर्वास करेंगे, इनके साथ जो गलत हुआ हम उसको सुधारने की कोशिश करेंगे, अगर हमारी जो एडमिनिस्ट्रेशन जिनसे हमें आस है अगर वही हमारा इस समय दुख नहीं सुन रही है तो ये हमारे लिए मतलब इससे बड़ी दुख की बात हमारे लिए और कोई नहीं।
सबसे बड़ी आस एडमिनिस्ट्रेशन से, कितना डर का माहौल है सब।
सर, डर का तो माहौल है ही। 209 दिन से हम इधर बैठे हैं। इस प्रोटेस्ट के दौरान भी किलिंग्स हुई और मैं ही समझता हूँ जो मैं अभी बचा हुआ हूँ इसी प्रोटेस्ट की वजह से बचा हूँ, नहीं तो अगर मैं आज कश्मीर में जॉब कर रहा होता शायद आज मैं नहीं होता।
इसलिए मैं सरकार से गुजारिश करता हूँ, ट्रांसफ़र या रिलोकेशन या अटैचमेंट कर दो, कोई बड़ी बात नहीं है। 370 इतनी बड़ी बात उन्होंने की तो ये तो छोटी बात है। तो यही गुजारिश है।
देखिए, परेशानियां इनकी हर दिन के साथ साथ बढ़ती जा रही हैं, लेकिन साथ साथ परेशानी का सबब यह भी है कि इनको लग रहा है कि सरकार भी इनके लिए कुछ खास कर नहीं रही। हालांकि सरकार का दावा है कि हम इन्हें सुरक्षा मुहैया कराएंगे। तो इनका कहना है कि अगर राहुल भट्ट को दफ्तर के अंदर जाके मार दिया जाता है तो किस सुरक्षा की आप बात करते हैं। लेकिन दूसरा इस समय सबसे बड़ा सवाल, जो सबसे बड़ा सवाल और हर कोई शख्स यहाँ बैठा पूछ रहा है कि ये सरकारी दस्तावेज जिसमें एम्प्लॉयज़ की पूरी सूची है कि ये एम्प्लॉय कहाँ पे काम करता है, कहाँ पे रहता है, ये कैसे आतंकवादी संगठन के हाथ लग जाती है। इसका साफ मतलब है कि इस सरकारी प्रणाली में आज भी उन आतंकवादियों के कुछ समर्थक बैठे हुए हैं जो उनको वो सूची मुहैया करा रहे हैं। तो क्या उनके खिलाफ एक्शन नहीं होना चाहिए और एक्शन कब तक लेंगे? तो यही एक सवाल ये पूछ रहे हैं, क्योंकि उनको लगता है कि जब तक ये इकोसिस्टम एग्जिस्ट करता रहेगा तो वादी में इनकी सुरक्षा पॉसिबल नहीं है।